Hello दोस्तों, this is Sangeeta from HomeMaker's Regime. आज हम बनाएंगे spinach Pesto Pasta. ये एक सिंपल, क्विक और इजीली बन जाने वाला रेसिपी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले पेने पास्ता को बॉईल करेंगे, जिसके लिए मैंने एक बर्तन में पानी गर्म करने रखा है। थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा तेल इसमें डालेंगे। पानी को अच्छी तरह से बॉईल होने दीजिए। पानी बॉईल होने के बाद हम पास्ता को डालेंगे। अब इसे साढ़े सात से आठ मिनट के लिए हमें पका लेना है। पास्ता के साइज़ और थिकनेस के हिसाब से इसका टाइम सेट होता है। हमें इसे 90% सिर्फ कुक करना है। चेक करके देखेंगे, जब आप इसे कट करेंगे ये पक चुका है लेकिन अभी भी फर्म है। जहाँ पर हमने इसे कट किया है दो पार्ट में, वहाँ पर आप देखेंगे एक वाइट सर्कल सा फॉर्म हुआ है। वो थोड़ा सा कच्चा वाला पार्ट है, ये रहना ज़रूरी है। इसे al dente cooking कहते हैं। पानी को छान कर पास्ता से अलग कर देते हैं। अगर इमीडिएट नहीं पका रहे हैं तो इसके ऊपर थोड़ा ठंडा पानी डालिएगा। हम इमीडिएटली पका रहे हैं। पेस्तो सॉस बनाने के लिए हमें एक मिक्सी ग्राइंडर लगेगा। Palak Pesto बना रहे हैं तो हमने एक कप पालक ले लिया है अच्छे से धोकर। ओरिजिनली इसे बेसिल लीफ के साथ बनाया जाता है। बेसिल हर जगह में आसानी से मिलता नहीं है तो हम पालक से बनाएंगे। पालक भी काफ़ी हेल्दी है और इजीली मिल जाता है। एक और इंग्रेडिएंट original recipe में डलता है, वो है पीनट्स। हमने पीनट को सब्सटीट्यूट किया है पनीर के साथ। अगर पीनट का एलर्जी है किसी को तो आप पनीर से बनाइए। पनीर से बहुत ही क्रीमी और डिलीशियस बनता है। साथ ही में हम कुछ काजू डालेंगे। काजू से इसमें नटी टेक्सचर और फ्लेवर आएगा। चार से छः गार्लिक के क्लव्स लहसुन हम बारीक काट के डालेंगे। नमक डालेंगे थोड़ा सा। याद रहे पास्ता में भी हमने नमक डाला था। पाँच छः दाने ब्लैक पेपर का डालेंगे। मेरे पास पाउडर है तो मैंने पाउडर डाल दिया। चिली फ्लेक्स हम डालेंगे अपने स्वाद अनुसार। थोड़ा सा ओरेगेनो डालेंगे और थोड़ा सा थाइम भी डालेंगे। ओरेगेनो थाइम से इटालियन फ्लेवर आता है। दो या तीन स्प्रिंग अनियन के अनियंस मैंने इसमें डाले हैं। आप रेड अनियन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आधा नींबू का रस हम इसमें डालेंगे। दो से तीन चम्मच होगा। अब इसे पानी के बगैर पीस के पेस्ट बना लेंगे।
कुकिंग के लिए हमने ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल किया है। ऑलिव ऑयल नहीं है तो पीनट ऑयल चलेगा। घर के किचन में जो भी ऑयल है उसे हम इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑलिव ऑयल को ज़्यादा गर्म नहीं करते हैं। तेल थोड़ा सा गर्म हो जाए, हम पालक का पेस्तो प्यूरी इसमें डाल देंगे। डेढ़ से दो मिनट के लिए हमें इसे चलाते हुए पका लेना है। अब पका हुआ पास्ता हम इसमें डाल देंगे। हल्के हाथों से हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये बनाना जितना आसान है, उससे ज़्यादा टेस्टी है खाने में। इस रेसिपी को ज़रूर बना के देखिएगा और पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। क्या आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है? प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाले हर वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे। पेस्तो पालक का सॉस डालने के बाद एक मिनट के लिए हमें इसे पका लेना है। अगर लगे ये बहुत ही सूख रहा है तो कुछ ड्रॉप्स आप पानी का डाल सकते हैं। अब एक लास्ट इंग्रेडिएंट बाकी है, वो है चीज़। चीज़ के बगैर ये इनकम्प्लीट है। हो सके तो इसमें पामेजान चीज़ का ही इस्तेमाल करें। मैंने यहाँ पर पामेजान चीज़ को ही ग्रेट करके डाला है और इसे गरम-गरम सर्व करें। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए थैंक यू.